तो दोस्तों आप सबने एक चीज जरूर फील किया होगा कि कई ऐसे टॉपिक्स होते हैं जिनको आप बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर करके जाते हैं, बहुत ही मेहनत के साथ, बहुत ही डेडिकेशन के साथ, बहुत ही शिद्दत के साथ इस ऐसे प्रिपेयर करते हैं कि मतलब इन चैप्टर से भैया एग्जामिनेशन में कोई भी क्वेश्चन आ जाए हम तो भैया करके ही आएंगे। लेकिन अक्सर उसका उल्टा होता है कि एग्जामिनेशन में उन्हीं क्वेश्चंस को आप पकड़ते हैं और पकड़ते ही बैठ जाते हैं, आपसे वो क्वेश्चंस बनते ही नहीं। अब यहां पे बनते नहीं वो इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट है वो है टाइम। जो टाइम आपने उन सवालों के पीछे वेस्ट किया वही टाइम अगर आप दूसरे किन्हीं टॉपिक्स के क्वेश्चंस पे लगा देते तो शायद आपके 2-3 मार्क्स ज्यादा आ जाते और आपके पेपर का कट ऑफ क्लियर हो जाता। तो यही चीज आज आपके सामने मैं शेयर करने वाला हूं कि कुछ ऐसे टॉपिक्स वाकई में जो दिखते भयंकर है वो एग्जामिनेशन में काफी इजी क्वेश्चंस उन चैप्टर से पूछे जाते हैं, और कुछ चैप्टर्स जो देखने में बहुत ही सिंपल है, आप सबका लगभग फेवरेट है, लेकिन उनसे क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में आपसे क्यों नहीं बनते। विथ एग्जाम्पल मैं आपको प्रैक्टिकली प्रूव करके दिखाऊंगा कि इनसे क्या कुछ ऐसा डिफरेंट क्वेश्चन आता है जो आपको मॉक्स में शायद नहीं मिलते होंगे, वो एग्जामिनेशन में डायरेक्ट देख के आप हड़बड़ा जाते हैं। तो वो विद प्रूफ में आपको देने वाला हूं। और साथ ही साथ आपको एक प्रॉपर सीक्वेंस, अगर आपने सब कुछ पढ़ा हुआ है, बोर्ड में जो है यही तो है सिलेबस, अगर आपने वाकई में सब कुछ भी पढ़ा हुआ है तो आपको एक प्रॉपर सीक्वेंस में बताऊंगा अरिथमेटिक को खासकर सॉल्व करने का, जिससे आप अपने स्कोर्स को मैक्सिमाइज कर सकते हैं। 30+ तो गारंटीड आप प्रीलिम्स में लेके आएंगे। Hello friends, myself Kaushik Mohanty, welcome to our channel Career Definer. तो सबसे पहले अगर किसी भी बैंक के प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन की बात करूं तो वहां पे 35 क्वेश्चंस आपको क्वांट सेक्शन के देखने के लिए मिलेंगे, और उन 35 क्वेश्चन में से 10 से 15 मार्क आपको इन पार्ट से मिल जाएगा स्पीड बूस्टर, जो कि सिंप्लीफिकेशन, क्वाड्रेटिक और सीरीज कहलाते हैं। अब यहां पे मैं ये नहीं कह रहा हूं कि 5 5 5 आ सकता है, आएगा कंफर्म, वो नहीं है, आ सकता है तीनों से 5 5 5, लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि सिंप्लीफिकेशन 10 आ जाए, क्वाड्रेटिक 5 आ जाए। ऐसा भी हो सकता है सिंप्लीफिकेशन 5 आ जाए और सीरीज 5 आ जाए, 10 मार्क हो गए, 15 ना होके। हो सकता है सिंप्लीफिकेशन 0 ना ही आए और 5 क्वाड्रेटिक 5 सीरीज आ जाए, 10 मार्क, मतलब 10 तो मिनिमम और 15 एवरेज आएगा ही आएगा प्रीलिम्स एग्जाम में, ये तो कंफर्म है। और आपको इन क्वेश्चंस को बिल्कुल एग्जाम में बना के आना, और ये सब बनाते भी होंगे, ये सबका फेवरेट है, ठीक है। इसमें कोई और मुझे, मेरा फोकस अरिथमेटिक के ऊपर रहेगा। ये 15, 10 से 15 तो आपको लाने ही लाने। अब ये 10-15 लाने के बाद आपको सीधा जंप करना है डेटा इंटरप्रिटेशन को। अब डेटा इंटरप्रिटेशन को जब आप करेंगे तो वहां पे आप सब सोचते हैं कि भैया मेरा शिफ्ट बहुत टफ हो गया, मेरे जो डीआई है ना बहुत कैलकुलेटिव थे, बहुत ही लेंदी थे, वो नहीं बने मुझसे, किससे भी नहीं बने होंगे। अरे भैया अगर आप ध्यान देंगे, ये मतलब पास्ट से ही चलता आ रहा है वो सिलसिला कि अगर आपको 2 सेट डीआई देखने के लिए मिलते हैं पेपर में, यूजुअली कभी कभार पीओ के प्रीलिम्स में तो 3 सेट मिल जाते हैं आपको 15 मार्क के, तो अगर मैं 2 का एवरेज भी लेके चलूं तो 2 सेट में से एक सेट आपका बहुत ईजी होगा, नॉर्मल एक सिंगल पाई चार्ट होगा, डिग्रीज या फिर परसेंटेज में सिर्फ परसेंटेज कैलकुलेट करना होगा, what percent of, more less, ratio, average, वही। और एक दूसरा वाला जो होगा वो थोड़ा डेटा टेबल के फॉर्म में अगर देगा तो वो थोड़ा कैलकुलेटिव क्या कर देगा, हाँ भैया कुछ सिटी देगा, सिटी में फिर रेशियो देगा, रेशियो में फिर परसेंटेज देगा, तो आपको थोड़ा लंबा सा कैलकुलेशन करना होगा, गुजरना होगा। लेकिन वहां पे अगर आपका सिंप्लीफिकेशन और वैदिक मैथ स्ट्रांग है तो आप कैलकुलेशन जल्दी कर पाएंगे, और अगर आपका logical thinking to tackle data interpretation सही है तो आप उन क्वेश्चंस को भी कम कैलकुलेशन में भी निकाल सकते हैं। अभी हाल ही में हमने डेटा इंटरप्रिटेशन के दो गजब के कैलकुलेटिव डीआई को लॉजिकल अप्रोच से सॉल्व किया है, वो भी सेट आप देख सकते हैं कि वाकई में एग्जाम में हमारा माइंड कैसा चलना चाहिए। तो हम ब्लेम नहीं करके खुद को इंप्रूव करने में ज्यादा टाइम देना चाहिए हमें, ठीक है। तो इससे तो 10 मार्क के क्वेश्चन अगर आएंगे तो मुझे करना ही करना है। तो इससे लगभग अगर इन दोनों पार्ट से मिलाऊं तो मुझे यहां से 10 मिनिमम, यहां से 10 मिनिमम, तो 20 मार्क के क्वेश्चन मिनिमम तो आ चुके हैं। 25 आना चाहिए, 25 मिनिमम यहां से। लेकिन मैं आपके नेगेटिव साइड को लेकर चलता हूं, आपके मतलब अगेंस्ट चलता हूं, कंडीशन के सिचुएशन प्रकृति के विपरीत चलते हैं कि इनमें से 20 मार्क आए और हम 20 ही मार्क बनाए हैं, लेकिन हमें तो 30 प्लस चाहिए। मतलब बाकी के 15 मार्क हमें अरिथमेटिक के डायरेक्ट फॉर्म में मिल सकते हैं या फिर इनडायरेक्ट फॉर्म में, यानी कि क्वांटिटी 1 क्वांटिटी 2 मिल सकता है, या फिर डेटा सफिशिएंसी मिल सकता है, तो या फिर कुछ भी मिल सकता है। तो यहां पे अगर मैं बाकी के 15 मार्क हमारे प्रकृति के विपरीत चल के भी लूं अरिथमेटिक के, तो वहां पे भी मैं 10 प्लस अटेम्प्ट कर सकता हूं। कैसे? परसेंटेज, रेशियो और एवरेज जो कि मस्ट do arithmetic, इनके बिना आप क्वांट सेक्शन अटेम्प्ट कैसे कर रहे हैं वो भी मैं मतलब आश्चर्य हूं। तो यहाँ पे इन तीनों चैप्टर्स का तो आपको कंप्लीट पकड़, कंप्लीट होल्ड होना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर ये नहीं जानते तो डेटा इंटरप्रिटेशन खाक करेंगे, परसेंटेज मोर लेस रेशियो कैसे निकालेंगे, तो ये इंपॉसिबल है। इनके प्रॉपर आइडिया से ही लॉजिकल अप्रोच डेवलप होता है, इनके शॉर्ट ट्रिक्स डेवलप होते हैं, क्योंकि ये जो है कंप्लीटली इन्हीं के ऊपर तो बेस्ट होता है प्रीलिम्स का। तो इन तीनों चीजों को आपको पकड़ मजबूत बनाना है ताकि ये सब चीजें बन जाए लॉजिकल अप्रोच से, और साथ ही साथ आपको परसेंटेज, रेशियो और एवरेज के डायरेक्ट क्वेश्चंस भी प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन में मिलेंगे। बिल्कुल एक एक क्वेश्चन से ऐसा आपको देगा कि टोटल में टोटल पॉपुलेशन दे देगा, मेल फीमेल का रेशियो दे देगा, फिर परसेंटेज ब्रेकडाउन दे देगा, पूरा एक एक क्वेश्चन डायरेक्ट आपको मिलेंगे परसेंटेज से, रेशियो से, और एवरेज का तो क्वेश्चन एक मार्क का कंफर्म है। तो यहां से आपको डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेंगे, उनको अटेम्प्ट करना है। अब इनमें से सपोज मैंने मान लिया कि 2 से 3, 3 क्वेश्चन एक एक चैप्टर के एक एक मिल गए, तो 3 क्वेश्चन यहां से मिल गए। अब 7-8 क्वेश्चन मुझे लगाने हैं, 7-8 क्वेश्चन, तो मुझे ये तो पता है कि इनमें से भी क्वेश्चन आएगा, इनमें से भी क्वेश्चन आएगा, लेकिन मुझे इन क्वेश्चंस को पहले करना है और इन क्वेश्चंस को बाद में अगर टाइम बचा तो करना है, लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी ये होनी चाहिए। सर मुझे तो नहीं लगता ये कहीं पे भी मेरे जिंदगी में फर्स्ट प्रायोरिटी लिस्ट में आ सकता है। आपके ऊपर जितना भी मैं भरोसा कर रहा था आगे भी करूंगा, लेकिन इस कंडीशन पे नहीं। रुको जरा, थोड़ा प्रूफ तो कर दे। अक्सर हम टाइम एंड वर्क के मतलब इतना प्यार करते हैं कि टाइम एंड वर्क देख के वहीं रुक जाते हैं, बस करना ही करना है। क्यों? क्योंकि आपके जिंदगी में एक ही चीज घुस रहा है, आपके जहन में एक ही चीज घुसा है कि अगर ए एक काम को करने के लिए 10 दिन ले रहा है, बी एक काम को करने के लिए 15 दिन ले रहा है, सी एक काम को करने के लिए 20 दिन ले रहा है, तो आपका दिमाग यहीं तक रेस्ट्रिक्टेड है। हाँ सर, एलसीएम ले लिए 60, ये 6, ये 4, ये 3, आगे उनके एफिशिएंसी आप बताइए करना क्या है। ए और बी को 3 दिन काम करवाऊं, फिर बाकी सी को करवाऊं, या ए और सी के हाफ एफिशिएंसी में काम करवाऊं। अरे सर मुझे सब आता है, अल्टरनेट वो भी आएगा। अरे भैया ये सब जो आप उड़ रहे हैं ना हवा में, ये 60 और 6 4 3 के वजह से उड़ रहे हैं। अगर मैं आपको स्टार्टिंग से ही क्वेश्चन बोल दूं कि ए बी सी 3 लोग हैं, सी जो है वो एक्स डेज में काम करेगा, बी जो है वो सी से 10 दिन ज्यादा लेगा, मतलब एक्स से 10 डेज ज्यादा यानी कि एक्स प्लस 10, और ए जो है वो बी से 15 दिन ज्यादा लेगा, मतलब बी अगर एक्स प्लस 10 उससे 15 ज्यादा मतलब एक्स प्लस 25। अब लीजिए एलसीएम, लीजिए ना, आ गया एलसीएम, आ गया स्वाद। एलसीएम ना एलसीएम ले सकते ना एफिशिएंसी। इन सवालों को सॉल्व करने का कुछ तरीका अलग ही है। तो अगर वो कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में घुसा है, आप एलसीएम के पीछे भाग रहे तो यहीं पे आपने टाइम वेस्ट किया, किया या नहीं? कमेंट करके बताइएगा किया या नहीं। आप बस एलसीएम के पीछे भागते रहेंगे लेकिन ये सवाल बनेगा नहीं। इसका कुछ और तरीका होता है। सिमिलरली सेम चीज पाइप्स एंड सिस्टम, वहां पे भी तो एलसीएम का ही कॉन्सेप्ट आप पढ़ के गए हैं, लेकिन सवाल दे दिया C can fill a tank in x hours, B can fill the tank in x plus 10 hours and C can और A can fill the tank in x plus 25। अब तो मिलके कितने भरेंगे, आगे कुछ डेटा दिया होगा, आपके दिमाग में पल्ले नहीं घुसेगा। तो ये दोनों चीजें आपको देख के समझ में आ गया होगा, हाँ एग्जाम में थोड़ा ना थोड़ा तो हमें लालच दे के फंसा रहा है। अब आगे अगर मैं बढ़ूंगा, प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन एजेस, आपने जिंदगी भर एजेस मतलब एक ही चीज सीखा है, दो लोग होंगे ए बी, उनके 7 साल पहले का रेशियो दिया गया होगा, 9 साल बाद का रेशियो दिया गया होगा, 7 साल पहले 9 साल बाद गैप 16 साल का आया होगा, रेशियो में डिफरेंस बराबर रहेगा और वही डिफरेंस 16 के बराबर होगा, एक पार्ट निकाल के निकाल दो प्रेजेंट वगैरह जो। अरे भैया कभी इंसान 3 नहीं हो सकते। ए बी के साथ आपके प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में मैक्सिमम टाइम 3 आदमी वो इंट्रोड्यूस करता है, और वो जो रेशियो देता है ना, ए का 7 साल पहले, बी के 9 साल बाद, ए का 9 साल पहले और सी का 8 साल बाद। यहां पे without using traditional method we can't solve the problem. हाँ, we can use options, अगर आप उतना नॉलेज, ये तो है ना, डिपेंड्स ऑन your preparation. अगर आप उस हद तक प्रिपेयर किए तो मेरे बातें सुनने की जरूरत नहीं, आप ये वीडियो ही देखने नहीं आते, आप उस हद तक प्रिपेयर नहीं है इसीलिए देख रहे हैं, तो प्यार से समझिए चीजों को। तो ये चीज आपको गजब का लगेगा कि एजेस प्रॉब्लम भी आपको फंसा देगा, आप बस लेते चले जाएंगे, ट्रिक के पीछे भाग रहे होंगे, रेशियो नहीं बराबर हो रहा, क्या करूं क्या करूं, रेशियो तो कुछ कॉमन नहीं आ रहा, उसको ट्रेडिशनल में सॉल्व करना होगा। सिमिलरली अगर मैं बात करूं मिक्सचर प्रॉब्लम्स के, आप सबको यही लगता होगा कि हाँ सर 32 लीटर का मिक्सचर है और वहां पे इस 32 लीटर में ना सर 3:1 रेशियो में हमारा मिल्क और वाटर है, तो अभी अगर इसमें से अगर मैं 16 लीटर निकालूंगा तो वो भी 3:1 में जाएगा और जो रहेगा वो भी 3:1। आप यही कॉन्सेप्ट में जाइए। लेकिन अगर मैं 32 लीटर की जगह आपको x litre थमा दूं कि x litre का मिक्सचर है और उसमें से 16 लीटर ना जाके y litre जाए, अब तो दिमाग का मतलब क्या हो गया होगा, क्या से निकल रहा था, गया दिमाग का दही हो गया। यहाँ पे टोटल x है उसको आप 3:1 रेशियो में ब्रेक करते रह जाएंगे। सिमिलरली अगर उससे आप y निकालेंगे तो गया। तो यूजुअली मिक्सचर के क्वेश्चन आपको ऐसा देता है कि आपका टोटल मिक्सचर x है उससे y निकालेगा, या फिर टोटल मिक्सचर 32 है उसमें से x निकालेगा फाइनली उसमें से, या फिर ऐसा करेगा 32 लीटर है उसमें से 16 लीटर निकाल के x litre का मिल्क ऐड करेगा। तो x और y का पैरामीटर उसमें वो मिक्सचर में इंक्लूड करता है प्रीलिम्स के पेपर में। अगर वो कॉन्सेप्ट आप दिमाग में नहीं सोच पाए, मतलब उस क्वेश्चन के साथ आप एक्वेंटेड नहीं है, तो वो मत कीजिएगा।
फंस जाएंगे, क्योंकि यूजुअली हमारे जो मॉक्स के क्वेश्चन है वो ऐसा रहता है, 32 उसमें से 16 गया, बचा 16, वो भी 3:1 रेशियो में 12 4 ऐसे करके। हम प्रैक्टिस इस हिसाब से किए तो हमारा माइंड उसी में लिमिटेड रेस्ट्रिक्टेड रह जाता है, लेकिन निकल के आता है चीज कुछ और। अगर मैं बोट एंड स्ट्रीम की बात करूं तो यहां पे भी लैंग्वेज में काफी प्रॉब्लम है। बोट एंड स्ट्रीम से छोटा कॉन्सेप्ट और किसी का नहीं है। अगर टाइम एंड डिस्टेंस आपने पढ़ा है तो उसी में एक एडिशनल कॉन्सेप्ट है कि अपस्ट्रीम में स्पीड माइनस होगा, डाउनस्ट्रीम में स्पीड और मतलब speed of the boat in still water और करंट ऐड होंगे। यही छोटा सा कॉन्सेप्ट में इतने भयंकर भयंकर सवाल देगा कि आपका जो रेशियो दे देगा वो बोट का और इसका दे देगा, मतलब घुमा फिरा के लैंग्वेज को बड़ा कर देगा, बेकार का चीज जो जरूरत नहीं है वही सब चीजें बेकार का दे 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 के क्वेश्चन को इतना बड़ा कर देगा कि आपको समझ नहीं आएगा कि क्वेश्चन स्टार्ट कहां से करना है। तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है कि बोट एंड स्ट्रीम का। अब टाइम एंड डिस्टेंस की अगर मैं बात करूं, इसको मैंने इस चैप्टर मतलब यहां पे कुछ इसका रोल नहीं है, क्योंकि अब अगर मुझे पूछे फ्रैंकली तो टाइम एंड डिस्टेंस का प्रीलिम्स में ज्यादा रोल नहीं रहता, लेकिन आप पढ़ के जाएंगे ना, अरे सब पढ़िए, मैं पढ़ने के लिए मना नहीं कर रहा हूं, मैं बस आपको एक विजुअलाइज दिखा रहा हूं कि प्रैक्टिस एक्सपीरियंस से मैं ये आपको चीज डिलीवर कर रहा हूं आप तक। टाइम एंड डिस्टेंस के दो एप्लीकेशन चैप्टर माने जाते हैं, एक बोट एंड स्ट्रीम और एक ट्रेन्स। अगर इन दोनों चैप्टर से आपको एक एक मार्क के क्वेश्चन डायरेक्ट मिलेंगे हमेशा प्रीलिम्स में 2 मार्क, तो क्यों टाइम एंड डिस्टेंस से डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा? इसीलिए इसके application chapters are important, that is boat and stream and trains. Time and distance के डायरेक्ट क्वेश्चंस आपको रेयरली या फिर एग्जाम में देखने के लिए मिलते ही नहीं। अर्ली और लेट का हो गया तो हो गया, एक आध क्वेश्चन एक्सीडेंट वाले कुछ ऐसे क्वेश्चन देगा, नहीं तो देगा ही नहीं, क्योंकि उसके एप्लीकेशन चैप्टर इंपॉर्टेंट है। इसलिए इन चैप्टर्स को हम बाद में पढ़ सकते हैं और बाद में अटेम्प्ट कर सकते हैं। अब रही बात इन चैप्टर्स को, तो ये चैप्टर में कहीं पे लिखा नहीं कि इजी चैप्टर्स में, तो हेडिंग भी दे सकता था इजी चैप्टर्स, मैंने क्या लिखा, डुएबल इन एग्जाम्स, एग्जाम्स में करने लायक। मैं ये नहीं कह रहा कि प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट एक इजी चैप्टर है। प्रॉफिट लॉस के डिस्काउंट में एक छोटा सा क्वेश्चन अगर आपके दिमाग में मैं भर दूं कि मार्क प्राइस जीन्स है, जीन्स का मार्क प्राइस के ऊपर 20% का डिस्काउंट मिल रहा है, हाँ सर, और 4 जीन्स के साथ एक और जीन्स आपको फ्री मिल रहा है, तो ओवरऑल कितने परसेंट का डिस्काउंट है ये आप नहीं बता सकते, निकाल दीजिए, कमेंट करके बताइएगा जरूर से। तो ये छोटे छोटे चीजों आपको ध्यान देना है कि छोटा छोटा सवाल, ऐसे भी सवाल आपको मिलते हैं कि अगर एक चीज के सेलिंग प्राइस को डबल कर दिया जाए तो उसका प्रॉफिट ट्रिपल हो जाता है, तो कितना परसेंट का प्रॉफिट वाकई में चल रहा था। छोटा एक लाइन का क्वेश्चन है, वन लाइनर, बट आपके दिमाग में नहीं घुसेगा क्योंकि आप उन तरह के सवालों के साथ डेली एक्वेंटेड नहीं है। आप जिन सवालों के साथ डेली एक्वेंटेड है वो आपको मॉक्स में मिलता है कि इतना परसेंट बढ़ा दिया, उसके बाद इतने परसेंट का डिस्काउंट दिया, इतने परसेंट का प्रॉफिट हुआ, सेलिंग प्राइस इतना, कॉस्ट प्राइस इतना, तो मार्क प्राइस कितना, यही आता है। पेपर में भी यही आएगा, थोड़ा घूम फिर के रेशियो करके थोड़ा हल्का सा घुमा फिरा के देगा। तो ये क्वेश्चंस प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट के एग्जामिनेशन में डुएबल रहते हैं, आप आराम से कर पाएंगे। चैप्टर डिफिकल्ट है लेकिन पेपर में क्वेश्चन इजी आता है प्रीलिम्स में। भैया मेंस की बात तो हम कर ही नहीं रहे ना।
अब बात करते हैं सिंपल और कंपाउंड इंटरेस्ट की, और यहाँ पे अगर पढ़ेंगे तो गुच्छे में पढ़ेंगे, सिर्फ सिंपल और सिर्फ कंपाउंड से कुछ नहीं होगा, क्योंकि प्रीलिम्स के पेपर में जो एक क्वेश्चन आएगा वो बेस्ड होगा सिंपल और कंपाउंड दोनों के ऊपर। आपको दे देगा प्रिंसिपल, आपको दे देगा टाइम, और बोलेगा कि कुछ एक रेट ऑफ इंटरेस्ट में अगर मैं इन्वेस्ट करूंगा तो सिंपल इंटरेस्ट इतना निकल के आएगा। तो यहाँ पे पी है, टी है, एसआई है, तो आर निकालना होगा। और फिर क्वेश्चन को कंटिन्यू करेगा कि वही रेट ऑफ इंटरेस्ट जो चल रहा था ना, उसमें अगर मैंने ये पी को ये टी के लिए इन्वेस्ट किया तो कंपाउंड कितना आएगा। अब जिसको सिंपल इंटरेस्ट का फंडा पता है वो PTR by 100 निकाल के वहां से आर निकाल देगा, और अगर वो कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं जानता तो वो आर निकाल के वहीं रख देगा, आगे नहीं जा पाएगा। अगर आपको कंपाउंड इंटरेस्ट पता है तो आर मिलने से ना आप निकालेंगे कंपाउंड इंटरेस्ट, आप वहीं पे बैठे रहिए। तो सेम चीज यहाँ पे डिफरेंस के भी क्वेश्चंस आते हैं कि 3 साल के लिए डिफरेंस निकालिए, या फिर 3 साल के लिए सिंपल और कंपाउंड के बीच में डिफरेंस इतना है तो प्रिंसिपल कितना होगा अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट इतने का चल रहा है। तो ये बेस्ट आपके कॉम्बाइंड चैप्टर्स के ऊपर आते हैं, लॉजिकल। अगर 2 साल के लिए सिंपल इंटरेस्ट 40 रुपए हुआ और कंपाउंड इंटरेस्ट 40 रुपए 80 पैसे का हुआ तो रेट ऑफ इंटरेस्ट का बताइए कितना क्या चल रहा है। तो यही चीजें होते हैं कि कॉम्बाइंड क्वेश्चन आपके आते हैं। पार्टनरशिप की अगर मैं बात करूं तो पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट सबसे छोटा होता है। हालांकि आपको वैरायटी काइंड्स के क्वेश्चंस मिल सकते हैं, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट बस इतना है कि जिस रेशियो में इन्वेस्ट किया जाएगा प्रॉफिट भी उसी रेशियो में मिलना तय है। अब क्वेश्चंस घुमा फिरा के हार्डली आपको दे सकता है एक्टिव पार्टनर की और स्लीपिंग पार्टनर, जो कि आप लोग को पता ही होगा। तो जो क्वेश्चंस आप मॉक्स में डेली बेसिस पे देखते हैं कि इतना इन्वेस्ट किया, इतना इन्वेस्ट किया, इतना इन्वेस्ट किया, रिस्पेक्टिव टाइम आपको इन्वेस्टमेंट का रेशियो मिल जाएगा, प्रॉफिट दिया होगा, प्रॉफिट को बांट रहे हैं, वही बेसिक क्वेश्चंस। इनमें से ज्यादा घूम फिर के क्वेश्चंस नहीं आते हैं। अगर मैं बात करूं प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन ट्रेन, तो ये आप सबका क्या मेरा भी फेवरेट है, पर्सनल फेवरेट है। यहाँ पे कुछ नहीं करना, लेंथ ऑफ the train को सिर्फ ऐड करते चलना है और कुछ भी नहीं है। स्पीड को किलोमीटर पर आवर से 5/18 मल्टीप्लाई करके मीटर पर सेकंड पे ले जाना है। और हमेशा टाइम का रोल कुछ रहता है कि कुछ टाइम दिया गया होगा कि अगर एक पोल को क्रॉस करने के लिए इतने मीटर का ट्रेन इतना टाइम ले रहा है, तो एक प्लेटफॉर्म को क्रॉस करने के लिए अगर इतना टाइम ले रहा है तो प्लेटफॉर्म का लेंथ कितना है। यही सब बेसिक से सवाल जो आपको प्रीलिम्स में, मॉक्स में भी मिलते हैं, वही मिलेंगे एग्जाम में भी। परमुटेशन कॉम्बिनेशन प्रोबेबिलिटी, सर ये तो नहीं बनता, ये तो आप अगर बोल देंगे तो भी नहीं पढ़ेंगे। अरे भैया इसके मैंने वीडियोस इन 3 चैप्टर्स 1 2 3 4, आपको चैनल पे 4 वीडियोस मिल जाएंगे। यही 4, अभी कुछ भी नहीं बताया, सिर्फ यही 4 क्यों बता रहे, 1 2 3 4, यही 4 वीडियो जो चैनल के 1 वीडियो 1 चैप्टर के सबसे लास्ट में है, 1 वीडियो 1 चैप्टर के सबसे लास्ट में वही 4 वीडियो एक बार देख लीजिए, एक ही दिन में देख लीजिए। हाँ, मेंसुरेशन का 3 घंटे का वीडियो है, ये 1 घंटा, ये 1 घंटा, ये 1 घंटा शायद होगा, तो 3 3 3 6 घंटे के टोटल वीडियोस है। इसको अगर आप देख लीजिए, एग्जाम में पेपर में वही क्वेश्चन आएंगे कंफर्म। सर आप क्या एग्जामिनेशन के साथ कुछ कॉन्टैक्ट किए हुए हैं? अरे ये एक्सपीरियंस है। परमुटेशन से हमेशा वही तो अरेंजमेंट आएगा। टाइगर वर्ड को कितने तरीके से अरेंज कर सकते हैं, कितने तरीके से अरेंज करेंगे, जैसे भावल्स एक साथ आएंगे, भावल्स एक साथ नहीं आएंगे, भावल्स ऑड प्लेस में आएंगे, भावल्स इवन प्लेस में आएंगे, या फिर नंबर फॉर्मेशन का कि कितने 4 डिजिट के नंबर बन सकते हैं जो इवन होंगे, कितने 6 डिजिट के नंबर बन सकते हैं जो 5 से डिविजिबल होंगे, कितने 3 डिजिट के नंबर होंगे जो 4 से डिविजिबल होंगे। ऐसा ही क्वेश्चन नंबर फॉर्मेशन का आएगा परमुटेशन का। कॉम्बिनेशन की बात करें तो ग्रुप फॉर्मेशन का आएगा, इतने मेल है इतने फीमेल है, मुझे एक कमेटी फॉर्म करना है, इतने मेल है और इतने फीमेल का, तो कितने तरीके से किया जा सकता है। रेड बॉल है, ग्रीन बॉल है, ब्लैक बॉल है, मुझे लेने हैं 3 बॉल, तीनों के तीनों ग्रीन हो, उसका मतलब कितने वेज में मैं ले सकता हूं। उसी का हायर वर्जन प्रोबेबिलिटी में आता है, डिवाइड करना होता है टोटल सैंपल स्पेस से कि इतने बॉल्स रेड कलर के, इतने बॉल्स ब्लैक कलर के, इतने बॉल्स ग्रीन कलर के, क्या प्रोबेबिलिटी होगा कि मैं 3 बॉल लूंगा तीनों के तीनों अलग होंगे। वही बेसिक क्वेश्चंस। या फिर प्रोबेबिलिटी में आपको कार्ड्स के मिल सकते हैं कि टोटल 4 किंग तो होंगे होंगे, 2 कार्ड लेने हैं कि दोनों के दोनों किंग आ जाए का प्रोबेबिलिटी बताइए। सिमिलरली यहाँ पे और 2 कॉन्सेप्ट एडिशनल आएगा आपका, या तो कॉइन्स के बेस्ड आ सकता है, या तो आपका वो जो क्या होता है वो वाला डाइस के बेस्ड आ सकता है। ये भी सिंपल सा कॉन्सेप्ट जो पढ़े होंगे, जो आप डेली बेसिस पे देखते हैं, वहीं से क्वेश्चन आता है। मेंसुरेशन को आपने भगवान खुद बना दिया है, वो खुद बोल रहा है कि मैं भगवान नहीं हूं, लेकिन आपने उसको चढ़ा रखा है दिमाग के ऊपर से। इससे डिफिकल्ट चैप्टर सर हमने नहीं देखा। यार ये चैप्टर ही नहीं है, इसकी औकात क्या है, जस्ट फॉर्मूला है और कुछ नहीं। और वो फॉर्मूला आपको रटना है, और अगर आप रटना नहीं चाहते तो इसका बेसिक से चीजों को सीख जाइए। डेरिवेशन के क्या होता है, क्यों 2 पाई आर एच होता है, क्यों पाई आर स्क्वायर एच होता है, क्यों 4/3 पाई आर क्यूब होता है, ये चीजों को थोड़ा सीख जाए। क्यों ए क्यूब होता है, ये सब फॉर्मूला। वॉल्यूम क्या होता है वाकई में, सरफेस एरिया क्या होता है, कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है, टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, पेरीमीटर क्या होता है, एरिया क्या होता है, बस एक बार सीख जाइए ना, फॉर्मूला रट दीजिए। पेपर में जो क्वेश्चन आएंगे वो डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड आएंगे। आप इन्हीं क्वेश्चंस को स्किप करके जाते हैं ना, इसीलिए आपको लोड लेना पड़ता है इन चैप्टर्स के ऊपर जो आपको एग्जाम में फंसा देते हैं और आपके अटेम्प्ट्स कम के कम रह जाते हैं, हालांकि प्रिपरेशन अच्छा होता है। यही चीजों के ऊपर आपको ध्यान देना है। तो आज अगर मैं कहूं कि मैक्सिमम स्कोर्स करना है तो फर्स्ट इन स्कोरिंग टॉपिक्स को कीजिए, फिर डेटा इंटरप्रिटेशन को कीजिए, फिर मस्ट do arithmetic. और ये चैप्टर्स के अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन देखने के लिए मिले तो स्किप स्किप करके इन्हीं चैप्टर्स के क्वेश्चन को पहले कीजिए। वक्त बचा तो इन क्वेश्चंस को आइए, वरना मत आइए। और मेरे ख्याल से जितना पार्ट अगर आप इतने तक भी पेपर का आ जा रहे हैं तो टाइम 20 मिनट चला जाएगा और उसमें से 30 मार्क के क्वेश्चंस आपके आ जाएंगे। लेकिन इधर से अगर आप कोई एक क्वेश्चन उठा लें और वहां पे अगर आप 2-3 मिनट वेस्ट कर दें तो ये गड़बड़ हो गया। रीजनिंग का जो पजल प्ले करता है ना, यहाँ पे ये लोग वही प्ले करते हैं। रीजनिंग का डिसाइसिव फैक्टर पजल होता है। एक पजल पकड़ा, बना नहीं, वो टाइम तो गया, वो सिलेक्शन में लेके चला गया। सेम चीज यहां पे भी होगा। तो आपको इन चैप्टर्स के ऊपर बाद में फोकस करना है, और अगर आपका प्रिपरेशन अच्छा है then आपको डेफिनेटली इन सब सवालों को करने के बाद वक्त बचेगा तो आप 35 कर सकते हैं। 35 कर रहे हैं बच्चे, मैं खुद कर रहा हूं, 35 अटेम्प्ट पॉसिबल है, लेकिन आप 30 प्लस तक नहीं जा पा रहे क्योंकि आपने अप्रोच रॉन्ग रखा है। तो यही चीज के ऊपर आपको कॉन्सेप्ट करना था, मतलब क्लियर करना था चीज। तो यही बताने के लिए हम आज का ये सेशन लेके आए थे। उम्मीद करते हैं कि सब चीज आपके दिमाग में हमने प्रॉपरली एग्जाम्पल के साथ, प्रूफ के साथ घुसाया। सेशन अगर पसंद आया होगा तो डेफिनेटली लाइक कीजिए। और हाँ, SBI clerk 2021 का क्रैश कोर्स जल्दी ही चैनल पे आपको देखने के लिए मिलेगा। तो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, और एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर ना भाई बेल आइकॉन को दबा दो ताकि आने वाले जितने भी वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और बस यही कह रहे हैं कि चैनल सेशन अगर पसंद आएगा तो डेफिनेटली लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, एग्जिस्टिंग सब्सक्राइब बेल आइकॉन को दबाइए। Thank you so much guys, उम्मीद है सब कुछ आपके दिमाग में पल्ले घुसा होगा। सेशन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा, और कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स पे उसका कमेंट का रिप्लाई हम दे भी देंगे। चलिए, thank you so much guys for watching, love you, take care, tata.